जय हिंद और नमस्कार सारे महत्वाकांक्षी अभ्यर्थियों और दर्शकगण, आप सभी का स्वागत है ग्रोथ माउंट UPSC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। प्रतिदिन प्रदर्शित होने वाली ऐसी संधि सेवा एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण एवं उपयोगी ऐसी संपादकीय विश्लेषण की इस चर्चा में मैं हूं आपके साथ ध्रुव जानी। यहाँ संशोधित तत्वों के साथ हम लोग संपादकीय जो लेख होते हैं उनकी चर्चा करते हैं, जो महत्वपूर्ण मीडिया रिपोर्ट होते हैं परीक्षा की दृष्टि से, चाहे वो UPSC हो, चाहे वो स्टेट जो है पब्लिक सर्विस कमीशन हो या अन्य किसी प्रतियोगिता परीक्षा हो। आज ऐसे ही जो है दो मीडिया रिपोर्ट के बारे में मैं चर्चा करनी है, दोनों ही आपके सामने दृश्यमान है। सबसे प्रथम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो चार नए प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया गया Somnath Temple गुजरात में, उसके बारे में है। और जो दूसरा बिंदु है वो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा एक नई सूची जो है नई सूची की घोषणा की गई है, सार्वजनिक की गई, जिनमें कई सारी Geo-Tourism sites का जो है चयन किया गया। देखेंगे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स में से तकरीबन बारह साइट्स का चयन किया गया। तो यह सारे बिंदुओं को हम लोग एक अपने आप में एक प्रेजेंटेशन के तौर पर देखेंगे जो हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत परीक्षा लक्ष्य होगा। तो ये आज का हमारा पूरा एजेंडा है। शुरू करेंगे मूल बात। सबसे प्रथम बिंदु देखना है several beautification projects inaugurated at Somnath temple. ठीक है, जैसे आपको मालूम है कि यहाँ अलग-अलग मुद्दों की चर्चा जो है वो एक कार्यसूची के तहत होती है। हम पूरे मुद्दे को अलग-अलग विभागों में विभाजित कर देते हैं और चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। आज भी एक ऐसी कार्यसूची हमारे सामने है जिसके तहत हमें पांच बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम कहता है समाचार में क्यों है। दूसरे बिंदु में हमें मीडिया रिपोर्ट देखना है। मीडिया रिपोर्ट में कई सारी महत्वपूर्ण बातें होती है और जैसे मैं आपको प्रति लेक्चर में बताता हूँ कि यह मीडिया रिपोर्ट्स में बहुत ताकत होती है। इनफैक्ट जो समाचार पत्र होते हैं उनमें ही बहुत ताकत होती है। Then about newly inaugurated projects, जो चार नए प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो है कर कमलों से, उनकी यहाँ चर्चा करेंगे, उनका जिक्र करेंगे, उनके बारे में जानेंगे कुछ तथ्य, कुछ माहितियाँ। Then after we are going to see about Somnath temple, जो कि अपने आप में एक आइकॉनिक हिंदू रिलीजियस जो है तीर्थ क्षेत्र है या तीर्थ स्थल है, उसके बारे में देखेंगे। और साथ ही में ये मंदिर जिस शैली में बना है, जिसे चालुक्य शैली कहते हैं, जो कि अपने आप में द्राविडिया और नागर शैली का एक मिश्रण है, तो उसको देखेंगे। और क्या विशिष्ट लक्षण होते हैं चालुक्य शैली के, चालुक्य शैली के मंदिर के, उनके बारे में देखने का प्रयास करेंगे। अगर कवर की बात करें तो देखिए ये सोमनाथ मंदिर का भव्य जो है परिसर है और ये इसका भव्य बिल्डिंग है। आप देख सकते हैं ये चालुक्य शैली है।
चालुक्य शैली या स्कूल ऑफ आर्ट कह सकते हैं, स्कूल ऑफ आर्ट। और अपने आप में चालुक्य शैली जो है वो वेसरा शैली होती है, क्योंकि वेसरा शैली एक प्रकार का मिश्रण होता है द्रविड़ीय शैली का और नागर शैली का। तो चालुक्य शैली अपने आप में वेसर शैली का एक बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है जो यहाँ हमें सोमनाथ मंदिर में देखने को मिलता है। चीज़ों को तपासेंगे परीक्षा दृष्टि से भी और एक सामान्य ज्ञान की जो दृष्टि से भी हम लोग चीज़ों को यहाँ तपासेंगे। रही बात एग्जाम रिलेवेंस की, सिविल सर्विसेज की एग्जाम के साथ, तो यहाँ कई सारे जो है बिंदुओं के ऊपर यहाँ हम लोग इस पर्टिकुलर मुद्दे को लिंक कर सकते हैं, जिनमें सबसे प्रथम है जीएस पेपर वन, जिसमें history and culture, history history about Somnath temple and culture, तो culture which means temple architecture which we are going to see, namely Chalukya. फिर उसके बाद जीएस पेपर टू, जिनमें डेवलपमेंटल वर्क्स बाय गवर्नमेंट की चर्चा होती है, डेवलपमेंटल वर्क्स बाय गवर्नमेंट, ठीक है। और जीएस पेपर थ्री की बात करें तो इसमें टूरिज्म को भी हम लोग यहाँ इन्वॉल्व कर सकते हैं, और टूरिज्म में भी स्पेसिफिकली जो नरेंद्र मोदी ने इस संबोधन में जिसका जिक्र किया था, जिसे स्पिरिचुअल टूरिज्म कहते हैं, स्पिरिचुअल यानी कि धार्मिक यात्रा टूरिज्म या पर्यटन, पर्यटन कहना उचित रहेगा क्योंकि टूरिज्म है, ठीक है। तो इतने सारे सब्जेक्ट्स के साथ हम लोग यह पूरे मुद्दे को जोड़ सकते हैं, अपना अपना महत्वपूर्ण है, भले ही मीडिया रिपोर्ट है मगर एडिटोरियल्स जितनी ही ताकत यहाँ इस मीडिया रिपोर्ट में देखने को मिलती है। तो शुरू करेंगे। सबसे प्रथम वाई न्यूज़, दो बिंदु देखने हैं जिनमें सबसे प्रथम बिंदु कहता है कि PM Modi virtually inaugurated for beautification project at Somnath temple, Gir Somnath district, Gujarat. देखिए ये इसका स्थान है। भारत में वेस्टर्न स्टेट भारत का गुजरात, और गुजरात में भी जो सौराष्ट्र का रीजन है उसके साउथ में यहाँ हमें Somnath Temple दिख रहा है, ठीक है। This is the geographical location and Narendra Modi ने जो चार Beautification project जो inaugurate किए, जो प्रजा को समर्पित किए, वो यही किए हैं इस मंदिर परिसर के इर्द गिर्द में, ठीक है। तो ये यहाँ हमें स्थान का एक प्रकार से भान करवाता है। देन आफ्टर दूसरे बिंदु को देखें तो यहाँ कहा गया है कि various political leaders addressed nation in the event including PM Modi and Gujarat CM Vijay Rupani. Yes, तो इन दो जो है पॉलिटिकल लीडर्स यानी कि राजनीतिक नेताओं के द्वारा भी संबोधन दिया गया, उन्होंने पूरे राष्ट्र को संबोधित किया इस कार्यक्रम के तहत, और जिनके नाम यहाँ हमें लिखे हुए हैं, एक तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संबोधन किया और दूसरे गुजरात के सीएम विजय भाई रूपाणी ने भी जो है यहाँ वक्तव्य दिया था। तो ये बात रही वाई न्यूज़ की, यहाँ से ये पूरा मुद्दा समाचार में आया। मेनली चार बड़े प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन यह जो है कारण है, मुख्य कारण है इस समाचार के।
अब अबाउट मीडिया रिपोर्ट को देखें तो कई सारे बिंदुओं के ऊपर हमें देखना है। सबसे प्रथम जिनमें हम देखेंगे कि PM Modi inaugurated four projects costing rupees 83 crore in whole. तिरासी करोड़ रुपए के खर्च से चार ऐसे प्रोजेक्ट्स को उद्घाटित किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा, जो पूरे राज्य के पर्यटन को एक प्रकार से बढ़ोतरी, पर्यटन में बढ़ोतरी के लिए मदद रूप साबित होगा। अर्थतंत्र में भी एक तेजी देखने को मिलेगी इस पूरे प्रदेश के। चार प्रोजेक्ट्स के नाम अगर हमें जानने हैं तो कुछ इस प्रकार है। सबसे प्रथम है समुद्र दर्शन प्रोमोनेड। देखिए प्रोमोनेड यानी कि विहार का स्थल स्थल होता है या विहरण या विहार स्थल। इंग्लिश में अगर इसे बताना है तो इसे हम वॉकवे कह सकते हैं। वॉकवे ये पूरा मार्ग है जो कि समुद्र में बना है, समुद्र में कुछ हद तक बना है। फिर उसके बाद रिबिल्डिंग जूना यानी कि old Somnath temple which is also known as Ahilyabai Holkar temple. देखिए यहाँ जूना जो लिखा है ये गुजराती लैंग्वेज में जूना को ओल्ड कहते हैं, ठीक है, तो इसलिए यहाँ जूना ओल्ड टेम्पल, जूना Somnath Temple से ये जो पुराना स्थल है, बहुत ही पुरानकालिक स्थल है या ऐतिहासिक स्थल है, वो प्रचलित है इस नाम से, तो इसलिए यहाँ जूना रखा गया है। Then after new Shri Parvati temple, yes, new proposed temple is to be built which is known as Shri Parvati temple. And एक प्रदर्शन गृह भी बनाया गया, एक एग्जीबिशन सेंटर भी यहाँ बनाया गया। तो कुल मिला के चार प्रोजेक्ट्स यहाँ इस तीर्थ स्थल में पूरे राष्ट्र को समर्पित किए गए। फिर उसके बाद देखें तो यहाँ हमें हाईलाइट्स देखनी है पीएम नरेंद्र मोदी के भाषण की, क्योंकि कई सारे अलग-अलग महत्वपूर्ण बिंदुओं का यहाँ उन्होंने जो है उनके ऊपर चर्चा की, तो ये देखना हमारे लिए थोड़ा अनिवार्य रहता है। देखेंगे सबसे प्रथम, he said destructive forces and people following the ideology of creating empires using terror as a tool have an ephemeral dominance and cannot surpass. Yes, and they cannot surpass. यहाँ कहा गया है कि जो त्रासवादी वृत्ति से, जो आतंकवादी वृत्ति से अगर आप कोई भी जो है साम्राज्य को छीनोगे, किसी के भी ऊपर अगर आप प्रभुत्व प्राप्त कर लोगे, आधिपत्य आप, आप जमा लोगे, तो भी यह एक क्षणिक है। इट इज एफेमेरल, यानी कि यह क्षणिक है, क्षणभंगुर है, बहुत ही अल्पकालिक है और ये ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाएगा, ऐसा यहाँ नरेंद्र मोदी ने जो है अपने भाषण में पूरे राष्ट्र को बताया। Modi's comment came in wake of Taliban's stunningly rapid takeover of Afghanistan and subsequently anarchy in the country. Yes, जैसे हमें मालूम है कि सारी दुनिया जो है वो आज अफगानिस्तान के ऊपर नजर रखकर बैठ रही है। भारत के तो इंटरेस्ट भी है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी है, डिप्लोमेटिक तो है ही है, मगर साथ में इकोनॉमिक भी है, आर्थिक दृष्टि से भी भारत के हित जो है वो अफगानिस्तान में है। तो यहाँ मोदी की ये जो कमेंट है वो इस तालिबान के जो है तालिबान के द्वारा जो कू किया गया है आज मिलिट्री कू, तो उसको भी यहाँ एक प्रकार से अप्रत्यक्ष रूप से इशारा कर रही है। He also cited example of repeated plundering of Somnath Temple and standing back after every attack. Yes, उन्होंने Somnath Temple, वो Somnath Temple का जो ट्रबल्ड इतिहास है उसका भी जिक्र किया और कहा कि कैसे सोमनाथ मंदिर जो है वो इतिहास में कई बार टूटा, कई बार इसके ऊपर आक्रमण हुआ, कई बार इसका विनाश हुआ, मगर फिर भी प्रति आक्रमण के बाद ये फिर से खड़ा हुआ। इसने अपनी गरिमा जो है, जो लूटी जा रही थी बार बार, वो वापस करने में जो है Somnath Temple जो है वो एक प्रकार से सफल रहा। Temple is emblematic of belief that, yes, यहाँ नरेंद्र मोदी के द्वारा कहा गया कि टेम्पल जो है वो अपने आप में आज चिन्ह है। किसका चिन्ह है? तो एक, एक मान्यता का चिन्ह है, वो मान्यता कुछ अनुसार है, कुछ इस अनुसार है। दो मान्यता है। सबसे प्रथम, truth can not be defeated by falsehood, यानी कि सत्य का पराजय जो है वो झूठ से नहीं हो सकता, ये प्रथम बात, ये प्रथम हमारी मान्यता है। दूसरी, faith can not can't be crushed by terror, जो श्रद्धा है उसे आतंक से दबाया नहीं जा सकता, उसे सप्रेस नहीं किया जा सकता। तो ये दो मान्यता जो है वो यहाँ इस Somnath Temple की इस ऐतिहासिक जो है यात्रा है Somnath Temple की अपने आप में जो है वो इसका अपने आप में एक चिन्ह है, ऐसा यहाँ नरेंद्र मोदी ने बताया। Then after Modi also play paid a tribute to every political leaders who are who are for who were important या who worked for the development of the temple, namely Sardar Vallabhbhai Patel, who worked tirelessly, equally Dr. Rajendra Prasad worked tirelessly, and along with them Kanaiyalal Munshi also worked for the development of the temple. He also laid emphasis on promoting spiritual tourism. Yes, इसका जिक्र मैंने किया थोड़ी देर पहले, स्पिरिचुअल टूरिज्म यानी कि धार्मिक पर्यटन। On promoting spiritual tourism, described the connection between economy and the development of spiritual tourism. Yes, उन्होंने अर्थतंत्र एवं धार्मिक पर्यटन के बीच का बीच का जो संबंध है उसे भी यहाँ पूरे राष्ट्र के सामने रखने का प्रयास किया और बताया कि कैसे धार्मिक पर्यटन अपने आप में प्रदेश के अर्थतंत्र के लिए बहुत ही हितकारी है। और उसके बाद he also hailed India's jump to 34 in 2019 from 65 in 2013 in World Travel and Tourism Competitive Index. Yes, तो यह जो विश्व के पटल पर अगर पर्यटन का विकास कितना हुआ है, किस देश में कितना हुआ है इत्यादि चीज़ों की अगर बात करनी हो तो हमें World Travel and Tourism Competitive Index देखना चाहिए। और इसमें नरेंद्र मोदी के द्वारा कहा गया है कि 2013 में जो हम बासठवें स्थान पर थे वो आज 2019 में हम लोग चौंतीसवें स्थान पर आ गए हैं due to efforts of government. तो उन्होंने इस बात का जिक्र किया और एक सकारात्मक यहाँ से ऊर्जा भी प्राप्त की। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ हमें नरेंद्र मोदी जी के वक्तव्य में देखने को मिली थी।
PM Modi is also chairperson of Shri Somnath Trust. Yes, ये भी एक महत्वपूर्ण बात है। मंदिर ट्रस्ट जो है उनके अध्यक्ष अपने आप में भारत के प्रधानमंत्री है वर्तमान रूप से, तो ये बात यहाँ में, अ, जो है याद रखनी होगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी जो कि मीडिया रिपोर्ट में थी, काफ़ी सारी अच्छी माहितियाँ थी और नरेंद्र मोदी जी के भाषण की हाईलाइट्स भी हमें यहाँ मीडिया रिपोर्ट्स में ही देखने को मिली। अब नए जो उद्घाटित प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में मैं कुछ जानकारी देखनी है, एक एक को देखेंगे। सबसे प्रथम जिनमें हमें देखना है वो है समुद्र दर्शन प्रोमेनेड, यानी कि विहरण स्थान जिसका नाम यहाँ समुद्र दर्शन रखा गया है क्योंकि ये समुद्र तट से है या समुद्र के बहुत ही समीप में है, इनफैक्ट समुद्र के अंदर है। 1.4 kilometer long walkway developed to create protection wall between temple and the sea. Yes, it is actually developed as like a buffer zone to protect the temple from the sea waves. ठीक है, मंदिर को रक्षण देने के लिए यहाँ ये बफर जोन के रूप में ये दीवार का निर्माण किया गया है जो समुद्र के पानी से मंदिर का रक्षण करेगा और समुद्र के पानी को मंदिर में, अ, जो है घुसने भी नहीं देगा। और इसके ऊपर अब यात्री जो है वो अब चल सकते हैं, विहार कर सकेंगे। सिटिंग अरेंजमेंट्स का भी यहाँ इंतजाम किया गया है, बैठने की व्यवस्था है। Both walls decorated by spiritual and mythical mystical, uh, paintings, यानी कि जो धर्म से प्रेरित यहाँ चित्रों को भी दोनों दीवारों पर यानी कि दोनों साइडों पर, यह वो कोई की दोनों बाजुओं पर लगाया गया है। साथ ही में यहाँ बच्चों के खेलने कूदने के लिए का भी इंतजाम किया गया है। Its total cost is 47 crore rupees and इसके लिए 5 रुपये एंट्री फी भी रखी गई है ताकि इस इन चीज़ों का दुरुपयोग ना हो। ठीक है, तो ये बात रही समुद्र दर्शन के बारे में कुछ टेक्निकल माहितियाँ। अब दूसरा प्रोजेक्ट जो है वो है रिबिल्डिंग जूना Somnath Temple या rebuilding old Somnath temple which is also known as Ahilyabai Holkar temple. Ahilyabai Holkar has built, I mean had built. ठीक है, उन्होंने यह मंदिर का, अ, जो है एक प्रकार से रिनोवेशन करवाया था या पुनरुत्थान करवाया था। Built by Queen Ahilyabai of Indore in seventeenth century, सत्रहवीं शताब्दी में, when original temple was damaged. Total cost of rebuilding rupees 3.5 crore. इसे फिर से, अ, इसका फिर से नवीनीकरण किया जाने की योजना सरकार ने बनाई है और ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट भी इस चार प्रोजेक्ट में ही एक है, इनके साथ ही इनका इसका जो है विमोचन किया गया है। ठीक है, ये बात रही दूसरे प्रोजेक्ट की। तीसरा नया उद्घाटित प्रोजेक्ट है वो है न्यू श्री पार्वती टेम्पल। ये it is a proposed temple जिसका, अ, जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी कि ये एक प्रस्थापित मंदिर है जो कि बनाया जाएगा भविष्य में, वर्तमान समय में ये मंदिर नहीं है। Proposed new temple dedicated to Maa Parvati to be built. Total cost will be rupees 30 crore. Approximately total area of the temple will be 650 square meter.
44 marble pillars with intricate carvings and temple to be constructed in Somapura Salat style will have a garbhagriha and a nritya mandap. Somapura Salat, देखिए ये गुजरात के अपने आप में बहुत ही जो है प्रमुख जो आर्किटेक्ट है उनमें से एक है, ठीक है। और सोमनाथ मंदिर के निर्माण में भी इन बंधुओं का बहुत ही बड़ा हाथ था। आज जो डिजाइन हम लोग देख रहे हैं सोमनाथ मंदिर की वर्तमान, ये अपने आप में इन बंधुओं के द्वारा ही प्रेरित है, ये बंधुओं के द्वारा ही इसका निर्माण किया गया था। तो अपने आप में प्रमुख जो है आर्किटेक्ट है सोमपुरा ब्रदर्स या सोमपुरा सलाट सब कह सकते हैं, ठीक है। तो ये बात रही तीसरे नए प्रस्थापित पार्वती मंदिर के बारे में। उसके बाद जो चौथा प्रोजेक्ट है वो है एग्जीबिशन सेंटर यानी कि प्रदर्शन केंद्र। Aims to enlighten people with glorious past of the temple. Yes, यहाँ आते हुए पर्यटकों को इस मंदिर के भव्य इतिहास के बारे में प्रबुद्ध करना ये इसका मेन उद्देश्य है। Built at cost of rupees 1.3 crore. It has relics of 11th and 12th century temple in it. Yes, अपने आप में ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी के जो अवशेष है वो भी इस प्रदर्शन केंद्र में देखने को मिलते हैं। तो बहुत ही जो है रोचक इसकी यात्रा होगी और जो अभ्यर्थी है, जो संशोधन करता है, उनके लिए ये एक प्रकार से खजाना समान साबित होगा। तो अपने आप में ये चार नए प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन या उसका समर्पण पूरे राष्ट्र को किया गया, ठीक है। अब अगर आगे देखें तो संशोधित तत्वों के रूप में हमें कुछ चीज़ें देखनी है जो कि अपने आप में स्टैटिक है और हमारी परीक्षाओं के लिए भी थोड़ी महत्वपूर्ण है, जिनमें सबसे प्रथम हमें देखना है अबाउट Somnath Temple, ठीक है। इस Somnath Temple के बारे में कुछ प्राथमिक माहितियां लेंगे। Somnath literally means lord of moon. देखिए सोम जिसे मून कहते हैं या मून को सोम कहा जाता है, और उसका नाथ यानी कि लॉर्ड ऑफ मून, यानी कि ये सोम के नाथ है, सोमनाथ है, तो ये इसका अनुवाद है। वन ऑफ द ट्वेल्व जो ज्योतिर्लिंग्स इनफैक्ट फर्स्ट, ठीक है, बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है और प्रमुख हिंदू विचारधारा के जो है तहत ऐसा माना जाता है कि ये संभवतः सबसे पहली शिवलिंग है सारी ज्योतिर्लिंग में। Then it is highly famed pilgrim destination located at Veraval port और प्रभास पटन, जिसकी जिसके स्थान के बारे में देखा तो यहाँ मैंने फोटो नहीं रखी है, मगर it is highly famed pilgrim destiny, ठीक है। पूरे भारत में हिंदू कहीं पर भी बसा हो, मगर उसके लिए सोमनाथ मंदिर जो है वो एक आस्था का केंद्र है और पूरे विश्व में से यहाँ लोग जो है वो आते हैं सोमनाथ मंदिर के दर्शन हेतु। उसके बाद temple positioning is quite unique, not a single piece of land is visible from Somnath seashore to Antarctica. Yes, ये एक अपने आप में इसका एक विशिष्ट लक्षण है जो आप यहाँ से जो है अगर आप देखोगे तो आपको मालूम पड़ेगा। अगर आपने उस स्थल का स्थल की मुलाकात भी ली है तो भी आपको मालूम होगा, अन्यथा भविष्य में आप जब सोमनाथ मंदिर जाए तो आप वहीं से देख सकते हैं। मंदिर परिसर में ही इस बात की माहिती पर्यटकों को मिले इसके लिए एक स्तंभ को खड़ा किया गया है और वो माहिती हमें देता है। इस स्तंभ का इशारा इस तरफ है, नीचे की तरफ, ठीक है, और यह दर्शाता है कि there is no land, not a single piece of land between Somnath temple and south pole यानी कि एंटार्क्टिका, ठीक है। तो ये अपना आप में इसका एक विशिष्ट लक्षण है। फिर उसके बाद देखें तो temple history is troubled. Yes, मंदिर की जो, मंदिर का जो इतिहास है वो स्मूथ नहीं रहा, हारमोनियस नहीं रहा, मगर अपने आप में एक प्रकार से दिक्कतपूर्ण रहा और कई सारे आक्रमण हुए। आक्रमणों के बाद फिर से सोमनाथ मंदिर खड़ा हुआ, फिर से आक्रमणकारी आए, आक्रमण किए, विनाश किया, फिर से खड़ा हुआ। तो इस तरीके से उतार चढ़ाव जो है सोमनाथ की, अ, सोमनाथ मंदिर के इतिहास में वो आते रहे पूरे इतिहास में। सबसे प्रथम देखेंगे in year 1026 Mahmud Ghazni first looted the temple. Yes, एक हजार और छब्बीस की साल में मोहम्मद गजनी ने सबसे प्रथम बार, जो कि एक अफगानी आक्रमणकारी था, जो भारत के बारे में, अ, जो है कई सारे ऐसे, ऐसी चीज़ें सुनने के बाद वो, अ, आकर्षित हुआ था कि वो, अ, भारत तो जो है वो एक सोने की चिड़िया है, अगर उसे लूट ले तो पूरा जीवन जो है वो आरामदेह रहेगा। तो उस तरीके से उसने भारत पर हमला किया था, ठीक है। भारत का, अ, जो है एक प्रकार से प्रभाव सुनने के बाद then Afzal Khan came after Mohammad Ghaznavi, और ऐसा कहा जाता है कि Mohammad Ghaznavi looted the temple approximately 16 to 17 times, ठीक है। फिर उसके बाद अफजल खान आया जो कि अलाउद्दीन खिलजी का सरसेनापति था, कमांडर इन चीफ था। And then came Mughal emperor Aurangzeb, he also looted and destroyed the temple. It is said temple was looted and destroyed as many as 17 times. Yes, ठीक है। तो ऐसी भी एक, अ, जो है लोकवायिका है या एक फोक है, ठीक है। तो ये कुछ बिंदु थे। अब अगर आर्किटेक्चरल स्टाइल की बात करें इस मंदिर के, यानी कि स्थापत्य शैली जो अपने आप में परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहती है, कल्चर में इसका, अ, जो है महत्व थोड़ा ज़्यादा बन जाता है। तो देखेंगे present temple is build in Chalukya style, it is a mixture of Nagara and Dravida, जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में ही किया, और it is also called Kailash Mahameru Prasad style, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसे कैलाश महामेरु प्रसाद स्टाइल भी कहते हैं। And, uh, reflect skills of Sompura Salats, one of the Gujarat master masons, ठीक है, जिसका जिक्र अभी मैंने किया, सोमपुरा सलाट्स या सोमपुरा ब्रदर्स, ठीक है। और दोनों ही स्थपति थे और बहुत ही भव्य मंदिरों का, भव्य, अ, जो स्थापत्य का निर्माण करते थे, ठीक है। तो आर्किटेक्चरल स्टाइल कुछ इस प्रकार की है इस मंदिर की। अब फर्दर अगर देखें तो हमें यहाँ what is Chalukya style architecture, वो देखना चाहिए, ताकि परीक्षा में अगर मुख्य परीक्षा हो या प्रिलिमिनरी हो, इसमें ऐसे किस्म के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमने यहाँ हमारे संशोधित इनपुट के रूप में हमने ये मुद्दा भी लिया है। तो अब हमें चालुक्य मंदिर की स्टाइल कैसी होगी, उसका स्थापत्य कैसा होगा, उसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी है। सबसे प्रथम बिंदु इसमें देखना है combination of Nagara and Dravidia architecture. Yes, तो ये तो एक स्वाभाविक सी बात है and it's a perfect example of Vesara architecture. Yes, जो मैंने आपको शुरुआत में बताया कि चालुक्य शैली अपने आप में वेसर शैली का ही भाग है, और वेसर शैली क्या है तो ये एक प्रकार का मिश्रण है किनका, नागरा स्कूल का एंड द्रविडियन स्कूल का। फिर उसके बाद Chalukya temple noticeable for three basic plans. Yes, ये तीन ऐसे, ऐसी योजना है जो कि अपने आप में चालुक्य में मौजूद रहती है चालुक्य शैली के मंदिरों में। सबसे प्रथम design of the floor, projection of architectural articulation यानी कि पिलर्स एंड मंडप एंड स्कल्पचर। ठीक है, तो ये तीन ऐसे प्रमुख बिंदु है जो चालुक्य स्टाइल में हमें देखने को मिलते ही मिलते हैं। फिर उसके बाद अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, ठीक है, तो there are many characteristics of Chalukya temple architecture, but some of them are mentioned here and we are going through it. जिनमें सबसे प्रथम है pillars are of monolithic shaft whose height determines height of mandapas and garbhagriha. ठीक है, कहने का तात्पर्य यह है कि पिलर जो है वो मोनोलिथिक स्टाफ में यानी कि एक ही पत्थर में से जो है उसको कुतर के वो स्तंभ बनाया है, और ये स्तंभ की जो हाइट है, स्तंभ की जो हाइट है वो डिटरमाइन करेगी मंदिर की हाइट कितनी होगी और गर्भगृह की हाइट कितनी होगी, या मंडप की और गर्भगृह की हाइट कितनी होगी। तो ये इसका एक सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है, pillars of monolithic shaft. Then after use of no use of mortar allows ventilation of light to the innermost part of the temple. Yes, यहाँ जो वेंटिलेशन है लाइट का, प्रकाश का, वो अत्यंत रहेगा चालुक्य स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में। अगर कोई भी मंदिर की आप मुलाकात लो और मंदिर परिसर के मंडप में या उसके गर्भगृह में अगर आप बहुत ही ज़्यादा प्रकाश देखें, कुदरती प्रकाश जो बाहर से आ रहा है, तो समझ लेना कि ये चालुक्य मंदिर, चालुक्य स्टाइल का आर्किटेक्चर है या ये मंदिर जो है वो चालुक्य शैली का है। Then after doorway panels of Chalukya temples are highly decorated. ये भी एक इसका विशिष्ट लक्षण है। डोरवे पैनल्स यानी कि जो कमान होती है दरवाजे के ऊपर वो बहुत ही अधिकतम रूप से अलंकृत रहती है। Arabesque seen in triangular spaces of domicile ceilings. Yes, arabesque ये चीज समझने वाली है। This is the thing, it is a Muslim art design bearing artistic decoration with pattern of flower, leaves, branches और ट्विस्टेड ब्रांचेस। ठीक है, इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है सिद्दी सैयद की जो है जाली, जो कि यहाँ अहमदाबाद में है, गुजरात के। ठीक है, तो वो एक प्रकार का आर्बस्क्यू है और ये एक इस्लामी कला है जहाँ अधिकतम जो है जो है कुत्रकाम किया जाता है या स्क्रिप्टिंग किया जाता है with a pattern of flowers, leaves, branches और ट्विस्टेड ब्रांचेस। ठीक है, यानी कि एक प्रकार से फ्लोरा का यहाँ इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आर्बस्क्यू है, इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो ये कुछ इसके कैरेक्टरिस्टिक्स थे। अब उसके बाद देखें तो छज्जा, इसे यू भी कहते हैं इंग्लिश में। Double covered projective eave is seen in Chalukya temple. ये चालुक्य टेम्पल का एक विशिष्ट लक्षण है। अगर मंदिर के परिसर में आपको मंदिर के जो मंदिर का जो बिल्डिंग है अगर उसमें से आपको छज्जा दिखे तो समझ लेना कि ये चालुक्य स्टाइल आर्किटेक्चर का मंदिर है। एंड उसके बाद decorative pillars with intricate design in western Chalukya architecture. ये चालुक्य में भी दो प्रकार के जो है चालुक्य होते थे। एक होते थे पल्लवा चालुक्य जो थोड़े दक्षिण में रहते थे, और एक होते थे वेस्टर्न यानी कि पश्चिम चालुक्य। ठीक है, तो पश्चिम चालुक्य में जो मंदिर के जो पिलर्स होते थे, स्तंभ, वो बहुत ही अधिकतम रूप से डेकोरेटेड होते थे, अलंकृत होते थे और इनमें स्कल्पटिंग भी बहुत ही माइन्यूटली किया जाता था। तो ये एक इसका वेस्टर्न चालुक्य शैली का ये एक जो है विशिष्ट कैरेक्टरिस्टिक है, विशिष्ट लक्षण है। फिर cornice used in Chalukya temples वो for downward movement of rain water. देखिए कॉर्नाइस जिसे हिंदी में जो है दीवार का एक नोकीला कोना कहा जाता है, तो ये यहाँ हाजिर रहते थे चालुक्य स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में और मंदिर को हेवी वाटर रेनफॉल से बचाते थे, पानी मंदिर के परिसर में एंटर ना हो उससे रक्षा करते थे। तो ये भी एक इसका विशिष्ट लक्षण है। ठीक है, तो कई सारे बिंदु थे जो कि हमने यहाँ टेम्पल आर्किटेक्चर में देखे, स्पेसिफिकली चालुक्य स्टाइल में, और ये अपने आप में हमारे मुख्य परीक्षा के एवं हमारे प्रिलिमिनरी परीक्षा का प्रश्न हो सकता है। ठीक है, तो ये पूरा बिंदु था जो कि हमें आज यहाँ देखना था, समझना था। अब यहाँ से प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से तो प्रश्न निकलते ही निकलते हैं, जो हमने अबाउट मीडिया रिपोर्ट में देखा, अबाउट न्यूली प्रोजेक्ट्स में देखा, यहाँ वहाँ से भी कोई तत्व जो है वो पूछा जा सकता है प्रिलिमिनरी में, मगर यहाँ से मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से एक प्रश्न पूछे जाने की संभावना है और एक मॉडल क्वेश्चन आपके सामने भी है। चालुक्य मंदिर स्थापत्य शैली एवं उसके विशिष्ट लक्षण के बारे में विस्तार से चर्चा कीजिए। Discuss Chalukya style temple architecture along with its characteristics in detail. ठीक है, तो यहाँ से आप इस प्रश्न के लेखन की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं और इस प्रश्न के लेखन में ग्रोथमाउंट UPSC के ऊपर जो आज का ये उपाख्यान था और उपाख्यान का जो ये भाग था वो भी आपको मदद रूप साबित होगा। अब बारी है आज के दूसरे बिंदु की, जो कि अपना आप में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के ऊपर है, जिन्होंने हाल ही में कोरोना लॉकडाउन के बाद एक सूची सार्वजनिक की जिनमें कई सारे ऐसे Geo-Tourism स्पॉट्स का चयन किया, उनको आइडेंटिफाई किया और अब Geo-Tourism को बढ़ावा जो है बढ़ावा देने के लिए, टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक नई सूची जो है वो सार्वजनिक की है जिसको देखना है। After Covid educated lockdown, yes, ये जियोलॉजिकल सर्वे का मोनोग्राम है, आप देख सकते हैं कितना भव्य है। और अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए यहाँ 1851 लिखा गया है। हिंदी में इसे भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण कहते हैं। देखेंगे फिर से कार्य सूची मेरे सामने ही इस मुद्दे के लिए पांच बिंदु पर यह मुद्दा समझना है। सबसे प्रथम समाचार में क्यों है, जो हम लोग प्रति मीडिया रिपोर्ट को जब देखते हैं तब समझते हैं कि यह पहले आज समाचार में चर्चा में आया क्यों। देन आफ्टर मीडिया रिपोर्ट देखना है इसका, about geological survey of India देखेंगे, अबाउट Geo-Tourism देखेंगे and about geo heritage site भी हम देखते चलेंगे। तो सबसे प्रथम वाई न्यूज दो बिंदु, GSI has identified certain geological sites across Northeast for promotion of geotourism in the region. Yes, और नॉर्थ ईस्ट में से तकरीबन 12 ऐसे स्थलों का चयन किया गया है, 12 स्थलों का चयन यहाँ किया गया है और इससे पूरे क्षेत्र में, पूरे क्षेत्र में एक प्रकार से टूरिज्म बढ़ेगा। टूरिज्म बढ़ेगा तो अर्थतंत्र को भी वहाँ एक प्रकार से मदद मिलेगी, अर्थतंत्र भी वेगवान बनेगा या गतिशील बनेगा। ये प्रथम बिंदु। दूसरा बिंदु कहता है कि move is backed by dip in positivity and rise in vaccination. Yes, ये मूव, अ, जो है वैसे ही नहीं आया। अगर आज तीसरी लहर चल रही होती, अगर आज वैक्सीनेशन जितना हुआ इतना उतना नहीं हुआ होता, या जो पॉजिटिविटी रेट में आज हमें गिरावट देखने को मिली है, जो भारी गिरावट, अगर वो देखने को नहीं मिलती तो शायद GSI का ही ये घोषणा, अ, जो है कुछ दिन बाद आती, कुछ महीने बाद आती। मगर अब धीरे-धीरे Covid परिस्थिति देश में सामान्य हो रही है, तो यहाँ GSI ने भी टूरिज्म को फिर से बूस्टअप करने का, फिर से खड़ा करने का प्रयास किया है। ये बात रही वाई न्यूज़ की। अब अबाउट मीडिया रिपोर्ट में तीन बिंदु। सबसे प्रथम कहता है 12 locations in the north east are inducted in 32 approved geo tourism और जियो हेरिटेज sites. यस, कुल पूरे देश में 32 साइट्स ऐसी है जिसको GSI ने अप्रूव कर दिया है जियोलॉजिकल साइट के रूप में या Geo-Tourism साइट के रूप में, जिनमें से 12 मात्र और मात्र नॉर्थ ईस्ट में है, तो पूरे रीजन को फायदा होना संभवित है। This are the scenic place that can be top attraction, attractions. ये सेनिक प्लेस यानी कि कुदरती सौंदर्य से भरपूर यह जगह है, तो यहाँ, अ, जो है एक प्रकार से टूरिज्म जो है वो बढ़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ आना शुरू करेंगे। फिर out of this 12 sites of North East, uh, the sites are classified, uh, into certain states of Northeast. 3 are in Meghalaya, 2 in Assam, 2 in Tripura and 1 each in Arunachal, Manipur, Mizoram, Nagaland and Sikkim. ठीक है, तो ये प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये आंकड़े। मगर अन्यथा अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं, इंटरव्यू के लिए पढ़ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें इतनी आवश्यक नहीं है।
फिर Sikkim has already, uh, opened for tourist while Assam and Nagaland are planning. Yes, तो ये उनके राज्यों के निर्णय के बारे में है कि कौन सा राज्य जो है वो आज फिर से अपना टूरिज्म रिस्टोर कर रहा है, रिस्टोर करने की सोच रहा है या, अ, ऑलरेडी रिस्टोर कर दिया है। तो इनमें से कुछ राज्यों ने रिस्टोर कर दिया है जैसे सिक्किम, और नागालैंड है, मेघालय है, वे विचार विमर्श कर रहे हैं कि आगे के समय में क्या किया जाए। And, uh, they are likely to restore their tourism in September और, अ, अक्टूबर, अ, 2021। ठीक है, तो ये यहाँ अबाउट मीडिया रिपोर्ट की कुछ बातें थी। अब अबाउट Geo-Tourism देखना है कि ये दरअसल चीज़ क्या है। देखिए, जिनमें सबसे प्रथम है it is a tourism associated with geological attractions and destinations. Geological यानी कि भूवैज्ञानिक, ऐसे स्थलों का पर्यटन है जो स्थल अपने आप में भूविज्ञान के साथ जुड़े हुए हैं, तो इसे जियोलॉजिकल टूरिज्म कहते हैं या Geo-Tourism कहा जाता है। It is one of the chief branch of human geography. Yes, यह ह्यूमन ज्योग्राफी की एक अपना आप में मुख्य धारा है। Geo-Tourism was first defined in England by Thomas Alfred Hawes in the year 1995. ये महत्वपूर्ण माहिती है। सबसे प्रथम बार Thomas Alfred Hawes coined the term Geo-Tourism and he explained that what is Geo-Tourism, and, uh, uh, he was a native of England and he gave this definition in the year 1995. ठीक है, तो ये कुछ बिंदु थे Geo-Tourism के बारे में। तो एक प्रकार से भूवैज्ञानिक यात्रा जो है उसे Geo-Tourism कहते हैं। फिर उसके बाद अबाउट जियो हेरिटेज साइट्स। देखिए, जियो हेरिटेज साइट्स जो है वो यूनेस्को का एक वर्ल्ड वाइड प्रोजेक्ट है और यहाँ जो स्थल भूवैज्ञानिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक है, उनका चयन किया जाता है और उनका रक्षण संरक्षण किया जाता है, वहाँ पर्यटन को बढ़ावा देने का प्रयास किया जाता है। These are single unified geographical areas where sites and landscapes of international geographical importance are managed with a holistic concept of protection, education and sustainable development. Yes, इनका चयन करके इनका संरक्षण किया जाता है और संरक्षण में जो अप्रोच दाखिल किया जाता है वो होलिस्टिक रहता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ यह जो चीज़ें हैं वो इशारा हमें करती है। तो ये एक प्रकार के सिंगल यूनिफाइड ज्योग्राफिकल एरियाज है जो अपने आप में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का भूवैज्ञानिक महत्व रखते हैं। फिर उसके बाद टैग गिव्स, देखिए, मगर दूसरा बिंदु जो है वो हमें यहाँ देखना है कि Sites are tagged as UNESCO global geo parks. देखिए, जिन साइट्स का चयन किया जाता है यहाँ, उनको यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क्स कहा जाता है, यूनेस्को जीजी कहा जाता है संक्षिप्त में। Managed by global geo park network, यानी कि जी जी एन के द्वारा इसका जो है प्रबंधन किया जाता है। अब अगर ये टैग किसी भी स्थल को मिले, ठीक है, तो क्या होगा वो हम यहाँ देख सकेंगे। Tag gives international recognition for the sites that promote the importance and significance of protecting the Earth's geodiversity through actively engaging with local communities. Yes, ये एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्रदान करेगा उस स्थल को कि जो स्थल अपने आप में पूरे विश्व के लिए भूवैज्ञानिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जिनमें, जिनका प्रबंधन करने में वहाँ की जो लोकल कम्युनिटीज़ है, जो वहाँ के स्थानिक समुदाय है, उनका भी यहाँ, उनकी भी मदद जो है वो यहाँ ली जाती है। तो ऐसे स्थलों को यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क्स कहा जाता है या जियोलॉजिकल पार्क्स कहा जाता है। ठीक है, अब India does not have any UNESCO global park yet. Yes, Bharat को अभी भी एक भी नहीं मिला। We have no UNESCO global geo parks in the country. ठीक है, मगर आगे के समय में, आगे के समय में यहाँ यूनेस्को के द्वारा हमारे स्थलों का भी चयन होना, चयन होने की संभावना में देखने को मिलती है। अब थोड़ी चीज़ समझ ले about geological survey of India के बारे में कि ये संस्था का स्वभाव क्या है और काम कैसे करती है, किसके तहत कार्य करती है, अन्य सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ देखेंगे। सबसे प्रथम it's a non statutory survey organisation. यह एक सर्वेक्षण संस्था है जो कि अवैधानिक है, किसी भी कानून के आधार पर इस संस्था का, इस संस्था की स्थापना नहीं की गई। ठीक है, तो ये सबसे प्रथम यहाँ हमें देखना है कि ये एक सर्वे ऑर्गेनाइजेशन है एंड नॉन स्टैट्यूटरी है। दूसरा, attached to ministry of mines, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नोडल या पेरेंट मिनिस्ट्री कहना उचित रहेगा। Parent parent ministry is ministry of mines for conducting geological surveys and studies. Yes, और मिनिस्ट्री ऑफ माइंस क्यों? क्योंकि जियोलॉजिकल सर्वे जो है वो अर्थ की जियोलॉजी को स्टडी करता है, तो जियोलॉजी में पता चलता है कि कहाँ कौन से मिनरल है, कितने मिनरल है, रिजर्व को जो है कितना बड़ा है, कितना छोटा है, तो इसलिए it works under the ministry of mines. Established in the year 1851, जो हमने मोनोग्राम में देखा। अगर सिग्निफिकेंस की बात करें तो तीन प्रकार, तीन तरीके से हम इसका सिग्निफिकेंस जो है देख सकते हैं। सबसे प्रथम, one of the premier organisation of earth science survey and research in the world. Yes, विश्व में, विश्व की शुरुआती जो संस्थाएँ थी जो कि अपना आप में अर्थ साइंस, पृथ्वी विज्ञान के बारे में जो है संशोधन करती थी, उसमें से पहली संस्था जो है वो यहाँ भारत की ये गिनी जाती है या गिनी जा सकती है। One of the oldest such organisation across the globe. Yes, भूविज्ञान में कार्य करने वाली, संशोधन करने वाली पुरानी संस्थाओं में इसका नाम आता है। And second oldest survey organisation in the India. ठीक है, भारत का सबसे बड़ा, सबसे पुराना दूसरे नंबर का ये एक सर्वे ऑर्गेनाइजेशन है, सर्वे संस्था है या सर्वेक्षण संस्था है, जिसे GSI यानी कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के नाम से हम लोग जानते हैं। तो ये बात रही इसके सिग्निफिकेंस की। अगर इसके कार्यों की बात करें तो दो भागों में विभाजित हम इसका कार्य देख सकते हैं। सबसे प्रथम है related to creation and updation of national geo scientific information and mineral resource assessment. Yes, जिसका जिक्र मैंने किया कि क्यों मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के तहत इसका प्रबंधन होता है, तो इसका मेन रीजन ये है कि रिसोर्स को एलोकेट करने में, उसका रिजर्व कितना है, उसका एस्टिमेशन लगाने में ये अपने आप में ये जो संस्था है वो बहुत ही मददरूप है। इसका मूल कार्य सबसे प्रथम ये है। दूसरा, prime provider of basic earth science information to the government, industry and general public. Yes, भूविज्ञान के बारे में जो माहितियां हैं, जो प्राथमिक माहितियां हैं, वो मात्र और मात्र इस संस्था से ही हमें मिलती है। ठीक है, तो इस तरीके से भी ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। और इस संस्था के द्वारा चाहे वो सरकार हो, चाहे वो कोई भी डिपार्टमेंट हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो, यानी कि जो है प्रशासन हो या जनरल पब्लिक हो, आम आदमी हो, उनको ये माहिती GSI प्राप्त करवाता है। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि हमें यहाँ आज इस पर्टिकुलर मीडिया रिपोर्ट के जो डिस्कशन में देखनी थी। यहाँ से मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न पूछा जाने की जो संभावना है वो बहुत ही कम है, क्योंकि यहाँ जो अधिकतम माहितियाँ हैं वो जो है तथ्यात्मक माहितियाँ हैं, एलिमेंट्री माहितियाँ हैं। तो यहाँ से प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न पूछे जाने की संभावना अधिक है। और एक मॉडल प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर है। निम्नलिखित कथनों के ऊपर हमें विचार करना है। चार कथन हमारे सामने है। सबसे प्रथम, भारत को भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण संस्था के द्वारा 32 स्थलों को भू पर्यटन हेतु चयनित किया गया है, जिनमें से 15 स्थल भारत के उत्तर पूर्वीय क्षेत्र में है। दूसरा कथन, त्रिपुरा के उन्नकोटी जिले में एक स्थल का चयन किया गया है। तीसरा कथन, भारत की भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण संस्था की स्थापना राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे तब हुई थी। एंड चौथा कथन कहता है कि भारत की भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण संस्था एक अवैधानिक संस्था यानी कि it's a non statutory organisation. इन कथनों को पढ़कर, इनके ऊपर विचार करके इनमें से सत्य कथन या एक से अधिक कथनों को हमें चुनना है। ऑप्शन हमारे सामने, ऑप्शन ए कहता है केवल एक और तीन, ऑप्शन बी कहता है केवल दो और एक, ऑप्शन सी कहता है केवल तीन और चार, and the last option says केवल दो और चार। You need to answer the correct option in the comment section. हमारी तरफ से इसका सही जवाब इस सेशन के प्रीमियर होने के कुछ घंटों के बाद वहाँ पिंड अप किया जाएगा, आप वहाँ से रेफरेंस ले सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि आज हमें इस 23 अगस्त की इस संशोधित चर्चा में आपके सामने रखनी थी। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले एडिटोरियल्स और अगले मीडिया रिपोर्ट्स के साथ जो अपने आप में परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। साथ ही ग्रोथमाउंट UPSC के चैनल को आप लाइक कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो महत्वाकांक्षी छात्र है, जो गंभीर छात्र है, उन तक ये रिसर्च कंटेंट पहुँचे और वे घर बैठे अपनी UPSC की या स्टेट पीसीएस की तैयारियां कर सके। तो यही सारी चीज़ें थी। हम लोग मिलेंगे कल, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। देखते रहिए ग्रोथ माउंट UPSC. जय हिंद।